नुबश्कार साथियों, आप जानते हैं कि आज हम सब लोग बहुत बड़े एक संकट के दौर से गुज़रे हैं और मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूँ इस सरकार और प्रशाशन के दौरा जो एडवाईजरी जाहरी हो रही है उसको आप फॉलो करें सरकार की गाईडलाइन्स को मनें और सोस्यल डिस्टेंस जो आपसको बना के रखें और दूसरा में यह कहना चाहता हूँ कि हिमाचल प्रवेश सरकार दौरा चार दिन पहले यह notification की गई कि जो लोग चड़ीगड में पंजाब में या दिली में जो फसे हैं वो हिमाचल भवन चड़ीगड और दिली में रह सकते हैं उनकी खाने की और रहने की विवस्ता सरका और एक नेशनल चैनल के माध्यम से जब एक बहुत बड़ा खुलासा हुआ कि हिमाचल भवन में जो है वो आम आदमी के रहने की विवस्ता नहीं है ये नेशनल चैनल में दखाया और देखा गया कि बहां पर जो है सरकार की नोटिफिकेशन के बावजूत भी जब मीडिया के लोग बहां गये और दूसरी बात यह है कि गेट कीपर से जब पूछा गया कि वही आप अंदर क्यों नहीं जाने दे रहे तो गेट कीपर नहीं कहा कि उपर से अधेश हैं कि अंदर कोई लिजाएगा तो बड़ी हरनी की बात है कि जब सरकार एक तब से कह रही है कि हिमाच की लोग ठह रहे हैं सरकारी गाड़ियों में जो है वहां पर लोग पहुंच रहे हैं और बहुत सरे लोगों की आज दो दिन हो गए मुझे भी हिमाचल प्रदीश कॉंग्रस कमेटी की तरफ से चंडीगड़ और पंजाब के लोगों की समस्यों को हल करने के लिए सब्सक्राइब और आज सरकार को इस बात की बहुत ज़्यादा है जो है वो तकलीफ हो रही है कि हमें हिमाचल भवन को लेकर ऐसे सी बाते की जा रही है मैं यह कहना चाहता हूं कि अपोजिशन जो है उसकी जिम्यवारी है कि सरकार को गलत काम करे तो उसको रोका जाए और ह करें हमने तो सब्सक्राइब कर रहे हैं कि अगर ऐसा-एसा हो रहा है मीडिया ऐसे से दिखा रहा है तो उस पर आप जो है वो मीडिया के उपर अफ्यक्त कर रही है आज सरकार जो है अब पूजिश्चन के द्वारा जो आवाज उठ रही है उसको उसको दोबाने की साथ कंदे से कंदे मिलाकर चल रही है आज सरकार जो है उसको कॉंगर्स पार्टी ने पूरा समर्थन दे कर रखा है कि इस समस्या खड़ी हो गई है इसको हल करने के लिए हम सब लोग मिलकर काम करें कॉंगर्स के सभी विदायकों ने अपनी एक महीने की सेलरी जो है इस संकट की घड़ी में देने का अलान किया है हमारे PCC प्रेजिजन उन्होंने भी कुंज हजार पर देने की गोशना की और समाज से जो लोग साधन संपन हैं उनसे लोग की संकट की घड़ी में सब लोग आके सरकार का सेहोग मिलकर का स्ब्ध Marriage creating और इसरिक में जो लोग हमेरे गरीब लोग ईह समस्वाषं ना आये उनके लिए लिए आप मदद करें मैं कहना में केहना साहता हूं कि सरकार जो है हर चीज़ को नेग्टिव ना लिए सरकार जो है इसके सरकार के साथ जो है हम सब लोग इस वक्त खड़े हैं और सरकार आगे जो है लोगों की मदद करें और मैं एक बात और कहना चाहरा हूं कि आज हिमाचल परदेश के लोग जिनकी बेटियां चंडीगड में हैं पंजाब के लोग सारे के सारे जो है वो अपनी बेटियों को लेकर चले गए सर्कार ने उनका स्यों किया। हिमा चल धिवसर वमाबले में आगे नहीं तो रह रही है। और लोग जो हैं जिनकी बेटी हैं यहां परंटी गड़ में अकेली-अकेली बेटी पीजी में रह गई हैं वो लोग परिशान है सरकार किसके लिए कुछ कदम उठाए और जो लोग फसे हुए हैं उनको उनका मेडिकल चेप करने के बाद उनको जो है इसा सरकार को रास्ता ढूड़े ताकि लोग परिशान ना हो आप सब का बहुत बहुत धन्याबाद